इजरायली शहर तेल अवीव के पास एक ट्रक ने बस स्टॉप में टक्कर मार दी, जिससे एक की मौत हो गई और चालीस लोग घायल हो गए हैं, जिनमें से दस की हालत गंभीर है। दोस्तों, मैं हूं आपके साथ बरकत, और क्या हुआ है Israel में और तेल अवीव के पास क्या टक्कर हुई है, आपको इस वीडियो में बताते हैं। Israel पुलिस ने इस टक्कर को एक आतंकी हमला बताया और कहा कि हमलावर Israel का अरब नागरिक है। ये टक्कर Israel की मोसाद खुफिया एजेंसी के मुख्यालय के पास हुई है। ऐसे में यह सवाल उठ रहा है कि आखिर मोसाद को कौन उड़ाना चाहता था। दरअसल तेल अवीव के उत्तर पूर्व में रमत हशारोन शहर में जब इजरायली एक हफ्ते की छुट्टी के बाद काम पर लौट रहे थे तो ट्रक एक स्टॉप पर एक बस से टकरा गया, जिससे कुछ लोग वाहनों के नीचे फंस गए। पुलिस ने बताया कि दुर्घटना के पीछे की परिस्थितियां अभी स्पष्ट नहीं हो पाई है, लेकिन फिलिस्तीनियों ने अतीत में इस प्रकार के कई हमले किए हैं। मोसाद के मुख्यालय और एक सैन्य अड्डे के पास होने के अलावा बस स्टॉप एक केंद्रीय राजमार्ग जंक्शन के भी करीब है। Israel की मेगन डेविड एडोम बचाव सेवा ने कहा कि घायलों से दस की हालत गंभीर है। मोसाद के मुख्यालय और एक सैन्य अड्डे के पास होने के अलावा बस स्टॉप एक केंद्रीय राजमार्ग जंक्शन के भी करीब है। Israel की मेगन डेविड एडोम बचाव सेवा ने कहा कि घायलों में से दस की हालत गंभीर है। हमास और इस्लामी जिहाद से जुड़े छोटे आतंकवादी समूह ने संदिग्ध हमले की प्रशंसा की है, लेकिन इसकी जिम्मेदारी नहीं ली है। Israel ने छब्बीस अक्टूबर को हवाई हमले कर ईरान, इराक और सीरिया में लगभग बीस सैन्य ठिकानों को निशाना बनाया। ये कार्यवाही अक्टूबर की शुरुआत में तेहरान द्वारा किए गए बैलिस्टिक मिसाइल हमले के बाद इजरायली प्रधानमंत्री नेतन्याहू की ओर से बदला लेने की चेतावनी के बाद की गई। ये कदम उस पैटर्न का अनुसरण करता है जिसमें ईरान और Israel बारी बारी से उस स्थिति को आगे बढ़ाते हैं जो लंबे समय तक एक छाया युद्ध था, लेकिन अब यह प्रत्यक्ष टकराव में बदल गया है। इन हमलों से व्यापक भय उत्पन्न हो गया है कि समूचा क्षेत्र और अधिक उग्र चरण में प्रवेश करने को तैयार है। लेकिन भले ही ये विरोधाभासी लगे, पर मेरा मानना है कि हाल ही में हुए इजरायली हमलों ने तनाव को कम किया है। ऐसा क्यों हुआ, ये समझने के लिए इजरायली अभियान की प्रकृति और पैमाने का विश्लेषण करना जरूरी है। साथ ही हमले के बाद Israel, ईरान और अमेरिका में निर्णय लेने वालों के संभावित रुख का विश्लेषण भी जरूरी है। ईरान द्वारा अक्टूबर में किया गया हवाई हमला ईरान के समूह हिजबुल्लाह के विरुद्ध इजरायली अभियानों की श्रृंखला का प्रतिशोध था। इनमें जुलाई में ईरान के नए राष्ट्रपति के शपथ ग्रहण की पूर्व संध्या पर तेहरान में हमास के एक उच्च पदस्थ अधिकारी की हत्या तथा सितंबर के अंत में हिजबुल्लाह के नेता की हत्या शामिल है। Israel ने ईरान के उसी हमले का बदला लिया था। बहरहाल Israel में ये बहस चल पड़ी है कि आखिर मोसाद मुख्यालय के इतने नज़दीक धमाका कैसे हुआ। मोसाद को Israel का सबसे बड़ा ताकत कहा जाता है। मोसाद ने कई बार Israel के लिए ऐसे ऑपरेशन किए हैं जिसको देखकर आज भी दुनिया की जांच एजेंसियां हैरान हो जाती हैं।
Mossad को अपने दुश्मनों को खात्मे के लिए जाना जाता है, लेकिन अब खुद मोसाद निशाने पर है। Israel में ताज़ा हमला इसी बात की ओर इशारा करता है। बहरहाल आपके इस वीडियो पर और जिस तरीके से ये हमला हुआ है, या हमला कहा जा रहा है या एक्सीडेंट है, आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और देश और दुनिया भर की तमाम खबरों को देखने के लिए टीवी नाइन डिजिटल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए।